अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टर्ली प्राइम के इस अध्याय में हम बताएंगे अपनी राज्य में माल बेचना यानि इंट्रास्टेट सेल करना इसके अंतर गर्द हम आपको बताएंगे साथ ही बताएंगे कि इंट्रास्टेट सेल के वक्त कौन कौन से टैक्स लगाये जाते हैं इसके पहले हमने आपको इंट्रा स्टेट पर्चेस वाली वीडियो यानि वीडियो नंबर 76 में बताया था कि इंट्रा स्टेट पर्चेस किसे कहते हैं ठीक उसी तरह जब हम अपने राज्य की सीमाओं के अंदर माल बेशते हैं तो उसे इंट्रा स्टेट सेल कहते हैं इसे हम एक उदारण से समझ लेते हैं, जैसे कि हम मध्यप्रदेश राज्य के इंदौर के व्यापारी हैं और हमने मध्यप्रदेश के ही भोपाल शहर के किसी व्यापारी को माल बेचा, तो इस तरह अपने ही प्रदेश में किये गए विक्रे को इंट्रास्टेट सेल कहते हैं ये सेल तीन तरह की हो सकती है, regular dealer को की गई सेल, composite dealer को की गई सेल, या फिर किसी unregistered dealer या consumer को की गई सेल ध्यान रखें, हम इनमें से किसी को भी माल बेचें, हर बिल में tax लगा कर ही माल बेचना होगा, यानि हमारे लिए ये सभी सेल्स taxable होंगी आई अब एक एक करके इन सभी को समझ लेते हैं पहला है किसी regular dealer को माल बेचना इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं हमने दीपक ट्रेडर को जो की इंदौर का ही regular dealer है 2 अप्रेल को 15,000 रुपए प्रती नक के हिसाब से 5 printer उधार बेचे जिस पर 18% के हिसाब से GST चार्ज किया चलिए अब हम इसका बिल बना लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं voucher के लिए V प्रेस करेंगे और फिर sales voucher के लिए F8 प्रेस करेंगे हमने ये माल 2 अप्रेल को बेचा है तो हम F2 प्रेस करके voucher की date चेंज कर लेते हैं हमने दीपक ट्रेडर को उधार माल बेचा है इसलिए उसका लेजर बना लेते हैं अंडर में संडरी डेटर सेलेक करेंगे मेंटेन बैलेंस बिल बाई बिल को यसी रखना है अड्रेस में पार्टी का अड्रेस टाइप करेंगे और यहां स्टेट मध्प्रदेश ही रहने देंगे अब पिंग को टाइप कर देंगे यहां हम पार्टी की कॉंटेक्ट डिटेल्स भी देना चाहते हैं पर यहां पर उसका कोई ओप्षन दिखाई नहीं पड़ रहा है इसके लिए हमें F12 प्रेस करके अब यहां पार्टी डिटेल्स के अंतरगर दिखाई पड़ रहे प्रोवाइट कॉंटेक्ट डिटेल्स ओप्षन को यस करना होगा अब हम इस स्क्रीन को एकसब कर लेते हैं यह देखिए मोबाइल नंबर और प्रोवाइट कॉंटेक्ट डिटेल्स ओप्षन आ गए हैं Mobile Number में हम Party का Mobile Number डाल देंगे, Provide Contact Details आप्षन अभी No है तो हम इसको Yes कर देंगे. ऐसा करते ही देखिए Contact Details की स्क्रीन आ गई है, हम जिस Party का लेजर बना रहे हैं और यहां हम जिस व्यक्ति के संपर्क में रहने वाले हैं, Contact Person में उसका नाम टाइप करना होगा. यहां उससे संबंधित अन्य जानकारी टाइप करके इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेंगे, अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे और रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर सिलेक करेंगे, यहां पार्टी का जी एस्टी नंबर टाइप करेंगे, इसके बाद है सेट अबलिक अल्टर जी एस्टी डिटेल्स, इसे नो ही रहने देंगे और इसे सेव कर लेंगे, देखिए हम एंटर प्रेस करते हुए पार्टी डिटेल्स की विंडो पर आ गए हैं, यहां पर पार्टी का नाम, अड्रेस और जी एस्टी नंबर एक बार फिर से चेक कर लें, यहां हमें सेल्स लेजर में सेल्स अकाउंट सेलेक करना है, जो कि हमने नहीं बनाया है, तो हम इसे बना लेते हैं, अंडर में सेल्स अकाउंट्स ग्रुप सेलेक कर रहे हैं, एंटर प्रेस करते हुए हम टाइप ऑफ सप्लाई पर आ गए हैं, यहां पर हम गुट सेल और फिर इसे सेव कर लेंगे। आइटम में हम प्रिंटर सेलेक्ट कर रहे हैं। कॉंटिटी में 5 और रेट में 15,000 टाइब कर रहे हैं। यह देखें यहां पर अमाउंट में 75,000 आ रहा है। यदि हमने कोई और आइटम भी बेचा होता, तो उसे भी इसी तरह सेलेक्ट कर लेते। हमने और कोई आइटम नहीं बेचा है, इसलिए हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। ध्यान दें, हमने यह सेल अपने ही स्टेट के अंदर किया है। इसलिए यहां पर हमें CGST और SGST लगाना होगा। CGST और SGST के लेजर कैसे बनते हैं, यह हमने आपको इंटर स्टेट पर्चेस वाले वीडियो में बताया है। यह देखिए, जैसे ही हमने CGST सिलेक किया, 9% के हिसाब से 6,750 रुपीज आ गए हैं। अब SGST सिलेक करेंगे, यह देखिए, SGST में भी 9% के हिसाब से 6,750 रुपीज आ गए हैं। और अब बिल की टोटल वैल्यू भी 88,500 आ रही है। देखिए, बिल्वाइस डिटेल्स की स्क्रीन आ रही है। यहां हम आपको बता दें कि बिल्वाइस डिटेल्स और उसकी चारों मैथट्स, New Reference, Advance, Against Reference और On Account के बारे में हम आपको पहले की वीडियोज में डिटेल में बता चुके हैं। देखिए, बिल्वाइस डिटेल्स में यहां New Reference selected है और हमें यही चाहिए। अब इस एंट्री को सेव कर लेते हैं। अब हमने जो बिल बनाया है पेज अब प्रेस करके उसका प्रिंट प्रिव्यू देख लेते हैं। हम इसे जूम कर लेते हैं। अब हम GST की रिपोर्ट देख लेते हैं। उसके लिए Alter और G प्रेस कर रहे हैं। यहां GST टाइप कर रहे हैं। और GSTR 1 पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। क्योंकि GST की Cell रिपोर्ट हमें GSTR 1 में मिलती है। यह देखिए, अब हमने जो Cell की थी वो P2B में दिखाई पड़ रही है। अब हम Escape की प्रेस करके वापस Voucher पर आ गए हैं। अब दूसरे टाइप का बिल जो की Composite डीलर को माल बेचने का है उसे बना लेते हैं। Composite डीलर भी एक Registered डीलर है और इसके बारे में हम आपको GST Introduction वाली वीडियो में बता चुके हैं। हमने एक Composite डीलर अशोक Traders को जो की मदप्रदेश के उज्जेन शहर का डीलर है दो अप्रेल को 15,000 रुपए के भाव से एक प्रिंटर उधार बेचा। अभी हम Cells Voucher पर हैं। सबसे पहले हमें पार्टी का लेजर क्रियेट करना होगा। यहां हम अशोक Traders टाइप कर रहे हैं। Under में Sunry Data Group सेलेक कर रहे हैं। यहां Address टाइप करेंगे। यहां State मदप्रदेश ही रहने देंगे। अब Enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहां Registration Type में Composition सेलेक करेंगे। और यहां उसका GST नंबर टाइप करेंगे। अब इस लेजर को सेव कर लेंगे। हम Enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। Party Details की Window आ रही है। इसे भी चेक करके सेव कर लेते हैं। हम वापस Cells Voucher पर आ गए हैं। यहां हम Cells Account सेलेक करेंगे और Enterprise करेंगे। अब Name of Item में Printer सेलेक करेंगे। यहां पर Quantity Type करेंगे। यह देखे रेट में वो ही रेट आ रहा है जिस रेट में हमने माल बेचा है। इसके अलावा हमने और कोई आइटम नहीं बेचा है। इस ले Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं। यहां हमें Text के लेजर सिलेक करना होंगे। याद रखें यह Cell भी State के अंदर ही की गई है। इसलिए हम यहां CGST और SGST के लेजर सिलेक कर रहे हैं। चलिए इसे Save कर लेते हैं। अब GSTR1 पर जाकर इसकी GST Report देख लेते हैं। देखे अभी हमने जमाल बेचा वो GSTR1 में B2B में दिखाई दे रहा है। ध्यान रखें, जब हम GST की Purchase Report GSTR2 के B2B में देखते हैं, तो उसमें सिर्फ Regular Dealer से की गई खरीद ही दिखाई पड़ती है। जबकि यहां हम GST Cells की जो रिपोर्ट GSTR1 के B2B में देख रहे हैं, इसमें किसी भी Register Dealer यानी Regular Dealer और Composite Dealer दोनों को बेचे गए माल की रिपोर्ट दिखाई पड़ती है। अब ही हमने आपको Regular Dealer और Composite Dealer को माल बेचना बता दिया। आई अब तीसरे टाइप की Cells को भी समझ लेते हैं। आपको ध्यान होगा कि हमने GST Introduction वाली वीडियो में बताया था, कि जिन डीलर्स के पास GST Registration नहीं होता है, उन्हें Unregistered Dealer कहते हैं। इस तरह के डीलर्स का कारोबार बहुत छोटे पैमाने पर होता है। इसी तरह प्रायर जो भोक्ता यानि कंजूमर होते हैं, उनके पास भी GST Registration नहीं होता है। इन दोनों के बिल बनाने की प्रोसेस एक ही है। चाहे हम Unregistered Dealer का बिल बनाएं या Consumer का बिल बनाएं। दोनों की रिपोर्ट B2C में दिखाई पड़ती है। चलिए दिखते हैं। हमारे पास एक Customer आया और उसने कहा कि उसे एक Monitor चाहिए जिसका Payment वो हमें तुरंत कर रहा है। इसका मतलब हम जो बिल बनाएंगे वो नकत का बनाएंगे यानि की Cash Cell का। हम Cells Voucher पर हैं। पार्टी नेम में Cash सिलेक करेंगे। यह देखे ओडर डिटेल्स की स्क्रीन आ रही है। चूंकि पार्टी ने ये माल Cash में खरीदा है इसलिए यहां Mode, Oblig, Terms of Payment में हम Cash टाइप कर रहे हैं। Enterprise करते हुए हम पार्टी डिटेल्स पर आ गए हैं। यहां हम Buyers के आगे Buyer का नाम टाइप कर रहे हैं। यहां उसका Address टाइप करेंगे। State में मध्यप्रदेश ही रहने देंगे क्योंकि वो मध्यप्रदेश के भोपाल शहर का ही है। यहां यदि Buyer Unregistered Dealer है तो हमें Unregistered सिलेक करना होगा। और यदि Consumer है तो Consumer सिलेक करना होगा। हम Consumer सिलेक कर रहे हैं। अब इस स्क्रीन को सेव कर लेते हैं। पहले की तरह ही यहां हम Cells Ledger सिलेक करेंगे। Item Name में Monitor लेंगे, Quantity 1, और Rate 12,000 रुपीज टाइप करते हुए हम नीचे आ गए हैं। अब हमें CGST और SGST के Ledger सिलेक करना होगे। यह देखिए हमने दोनों Text लगा दिये हैं। अब इस Entry को सेव कर लेते हैं। हमें Customer को Bill देना हैं तो आए उसका Preview देख लेते हैं। यदि यहां Buyer के आगे Party की Details आ रही है तो ठीक है। पर कई बार ऐसा भी होता है जैसा कि हम यहां देख रहे हैं। Bill बनाते समय हमने Party की पूरी Details दी थी पर वो यहां दिखाई नहीं पड़ रही है। उसके जगह केवल Cash लिखा हुआ है। तो अब ऐसे में क्या करना होगा। तो यहां हमें वापस Print Screen पर जाकर कुछ Configuration करना होगा। उसके लिए यहां पर हम Type करेंगे Party। यह देखे यहां Show Name and Address from Party Master, Option Yes है। हम इसे No करके इस Screen को Save कर लेते हैं। और फिर से Preview देख लेते हैं। यह देखे, Cash की जगह अब Party की पूरी डिटेल्स आ रही है। आए अब इसकी GST Report देख लेते हैं। उसके लिए GSTR 1 पर जाएंगे। यह देखे, अभी हमने जो Bill बनाया था उसकी रिपोर्ट B2C Small में दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको Intrastate Cells के बारे में बताया। अगली वीडियो में हम आपको Intrastate Cells के बारे में बताएंगे। तो आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद। अवाद।